नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Rahul sahu है। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे how to check deficit stock error at the time of PGI in SAP. दोस्तों इसका मतलब यह है कि हम जब भी SAP में जब बेच यूज़ करते हैं, सपोज डिलीवरी के टाइम जब हम PGI कर रहे हैं, तो उस समय में बेच पिक करते समय क्या क्या एरर आती है वो हम देखेंगे। यदि सपोज आप एस डी मॉड्यूल पर काम नहीं कर रहे हैं, एम एम या पी पी मॉड्यूल या एफ आई मॉड्यूल किसी मॉड्यूल पर आप काम कर रहे हैं, तो भी आपके लिए इन्फॉर्मेशन बहुत ज़रूरी है। क्योंकि क्या है दोस्तों, जब हम प्रोडक्शन डालते हैं तो उस समय भी हम बेच पिक करते हैं, यदि हम जी आर एन कर रहे हैं उस समय भी हम बेच पिक करते हैं, तो ये कॉमनली प्रॉब्लम है जो आप सबको डेली रूटीन में आती है। तो आज इसके हम सॉल्यूशन निकालेंगे, क्या क्या चेक कर सकते हैं जिससे कि हम बेच को आइडेंटिफाई कर सकें कि इसमें एरर है या नहीं है। दोस्तों यदि इससे पहले यदि आप लोगों ने मेरे चैनल लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। दोस्तों आज से मैंने एक चीज़ स्टार्ट की है कि आप लास्ट में मैं आपसे SAP से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछूँगा डेली, और उसके नेक्स्ट वीडियो में सबसे पहले आ, आपको उसका आंसर बताऊंगा। आपके लिए जो भी क्वेश्चन रहेगा आपको उसके कमेंट्स में लिख के उसका आंसर देना है। फिर जो भी मुझे आंसर सही लगेगा, जिसका भी सही लगेगा, मैं उसका नाम लूँगा और उसकी आंसर की डिटेल्स बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में स्टार्टिंग में। ठीक है दोस्तों, तो आइए हम नेक्स्ट चलते हैं, देखते हैं कि Deficit Stock Error आता कैसे, किन किन चीज़ों से हम इस एरर को सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद आपको प्रैक्टिकल SAP में दिखाऊंगा कि कैसे आप चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट आते हैं, फर्स्ट क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, how many ways to check deficit stock error. दोस्तों how to check batch and stock date, हम कैसे चेक कर सकते हैं कि सबसे पहले हमें क्या बेच की डेट चेक करनी है कि आपने क्या बेच की डेट डाली है। सपोज आप, आपने ले ली है, आज इनवॉइसिंग बना रहे हैं आप, इनवॉइसिंग की डेट है आज चौबीस जुलाई, आपने क्या करा कि पच्चीस जुलाई का बेच ले लिया, प्रोडक्शन वाले ने गलती से पच्चीस तारीख का बैच डाला है, आपने वो बेच ले लिया, तो फिर आप PGI नहीं कर सकते, एरर आएगी। हमेशा आप PGI करते समय आपको बैक डेट का एरर लेना है। ये क्या लिखा हुआ है, you can check batch date error with the help of M B fifty two and check creation date. दोस्तों आपको एम बी फिफ्टी टू में जाना है, उस बैच को डालना है और देखना है कि वो बैच किस डेट का है, आप जब PGI कर रहे हैं तो वो प्रीवियस डेट का है या नहीं है। तो ये हो गया आपका फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट हमसे कह रहा है how to check stock quantity. आपको क्या है stock quantity कैसे चेक करना है। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपको stock quantity आप क्या कर सकते हैं। You can check stock quantity with the help of M M B and M B fifty two. सबसे पहले आपको डेट चेक करनी है जो हम फर्स्ट पॉइंट में देख चुके हैं। सेकंड आपको स्टॉक की quantity चेक करनी है कि एक्चुअल में वो स्टॉक है या नहीं है। सपोज आप हंड्रेड का PGI कर रहे हैं और आपके पास स्टॉक में अवेलेबल अस्सी है, तो भी वो चीज़ क्या है वहाँ पे PGI नहीं करने देगा। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले एम बी फिफ्टी टू में जाएंगे, एम बी फिफ्टी टू में जाके वहाँ से उस बेच का स्टॉक देखेंगे कि कितना है, या फिर आप एम एम बी में भी जाके चेक कर सकते हैं कि उस बेच का स्टॉक कितना है, और उसी की हेल्प से आप उस स्टॉक को आइडेंटिफाई करेंगे तो आपको वो एरर नहीं आएगी। सेकंड पॉइंट है stock quantity process in SAP. दोस्तों एम एम बी में प्रोसेस क्या होती है, कैसे हम चेक कर सकते हैं, ये आपको दो मिनट बता देता हूँ। पहले मैं आपको टी कोड इंटर करना है एम एम बी में। टी कोड इंटर करने के बाद आपको क्या करना है, मटेरियल डालना है। मटेरियल के बाद आप जैसे ही एग्जीक्यूट करेंगे फिर क्या आएगा, select display level for which we want to see stock overview, आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद एग्जीक्यूट बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप एग्जीक्यूट पर क्लिक करेंगे तो now you can check your stock. तो दोस्तों सबसे पहले आपको सिर्फ एम एम बी चलाना है, मटेरियल डालना है, प्लांट डालना है और एग्जीक्यूट करना है, तो ऑटोमेटिकली आपका स्टॉक आपके सामने शो हो जाएगा। तो इसी तरह से आप स्टॉक को चेक कर सकते हैं कि आपके पास कितना स्टॉक अवेलेबल है और कितना नहीं है। अब आते हैं हम थर्ड पॉइंट में। दोस्तों थर्ड पॉइंट हमसे क्या कह रहा है, how to check stock location overview in SAP. आप जब भी Deficit Stock Error देखते हैं तो उस समय आपको ये देखना ज़रूरी है कि उसकी लोकेशन क्या है। लोकेशन आपने सपोज गलत डाल दी, आप ले रहे हैं, एग्जांपल दे रहा हूँ आपको, आप भोपाल की लोकेशन डाल रहे हैं और ले रहे हैं इंदौर की लोकेशन, तो वो पिक नहीं करेगा, इसलिए आपको लोकेशन चेक करनी है। अब ये क्या how to check stock location, तो आप कैसे कर सकते हैं स्टॉक location चेक, मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले you can check stock overview with the help of M M B and M B fifty two, same process है इसकी भी। आप जब एम एम बी चलाएंगे तो उसमें स्टॉक लोकेशन भी दिखाता है कि आपका मटेरियल किस लोकेशन पे पड़ा हुआ है, तो वहाँ से आप जाके चेक कर सकते हैं और वहाँ से कॉपी करके paste B L zero two N में जहाँ आप PGI कर रहे हैं, तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। फोर्थ पॉइंट हमसे क्या कह रहा है, how to check valuation type in SAP. आप valuation type कैसे चेक करेंगे SAP में, क्योंकि valuation type भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमें हर जगह काम आता है, चाहे आप जी आर एन कर रहे हो, चाहे आप PGI कर रहे हो या आप प्रोडक्शन डाल रहे हो। तो अब how to check, कैसे चेक करेंगे? Material valuation can happen at a company code level और प्लांट लेवल, ठीक है। Material can be valuated based on different types of procurement, it is known as material valuation. दोस्तों valuation type क्या होता है, जैसे हम मटेरियल है हमारा, मान लो कि कोई फिनिश मटेरियल है तो उसका valuation type अलग होता है, रॉ मटेरियल है तो उसका valuation type अलग होता है। सपोज मैंने फिनिश मटेरियल में रॉ मटेरियल का valuation type डाल दिया तो वो क्या एरर देगा। तो इस तरह से ये हमारी चार एरर होती है। सबसे पहले हमें बेच की डेट चेक करना है कि बेच प्रीवियस डेट की है, करंट डेट की है। दूसरा मटेरियल का स्टॉक चेक करना है।
उसके बाद थर्ड आपको देखना है कि उसकी लोकेशन क्या है और फोर्थ आपको देखना है उसका valuation type क्या है। यदि आप ये चार चीज़ें चेक कर लेंगे तो आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि आपका Deficit Stock Error क्यों आ रहा है। ठीक है दोस्तों, अब नेक्स्ट आते हैं all stock details available in some T codes. यदि ये पूरी डिटेल Deficit Stock की एरर की जो डिटेल्स हैं वो हम M M B, M B fifty two, C double O I S और एम बी फाइव बी, ये चार टी कोड में जाके आप कहीं से भी स्टॉक की डिटेल्स ले सकते हैं। और ये सी डबल ओ आई एस ये सबसे बेस्ट टी कोड है प्रोडक्शन से रिलेटेड। यदि आप सपोज प्रोडक्शन में काम कर रहे हैं तो आप C double O I S से इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि मैंने कब प्रोडक्शन डाला, उसका बेच क्या है, उसकी डेट क्या है, उसका valuation type क्या है, सभी चीज़ इसमें अवेलेबल हो जाएंगी। और आप एच डी मॉड्यूल पर काम कर रहे हैं तो एम एम बी में जाके आप चेक कर सकते हैं कि यार उसके स्टॉक क्या है, quantity क्या है, ले, वो लोकेशन क्या है और valuation type क्या है। और एम बी फिफ्टी टू में आपको मटेरियल की ऑल इन्फॉर्मेशन मिल जाती है कि यूज़र किसने, प्रोडक्शन किसने डाला है, डेट क्या है, रिमार्क में कुछ डाला तो नहीं है, और एम बी फाइव बी से भी उसका ओपनिंग और क्लोजिंग अवेलेबल बैलेंस मिल जाता है। तो आप इस तरह से चारों टी कोड को यूज़ करके आप Deficit Stock Error का सॉल्यूशन ढूंढ सकते हो। अभी हमने क्या देखा, चार डिटेल्स। अब हम क्या SAP पे जाएंगे और वन बाय वन SAP पे आपको बताऊंगा कहाँ पे आपको एरर आती है V L zero two N में और कहाँ से आप चेक कर सकते हैं। तो आइए दोस्तों हम लोग SAP पे चलते हैं। आएंगे यहाँ पे टाइप करेंगे V L zero three N, V L zero three N. ये डिलीवरी का डिस्प्ले देखने के लिए होता है। दिखा रहा हूँ कि आप कैसे जाके चेक कर सकते हैं कि आपका बेच कहाँ पे है। यहाँ पे आपको कोई भी आपका नंबर डालना है, जो भी आपका डिलीवरी नंबर होगा उसका एंटर करना है। जैसे आप इंटर करेंगे तो इंटर करने के बाद आपको पिकिंग पे जाना है। पिकिंग पे जैसे ही जाएंगे तो पिकिंग पे जाने के बाद यहाँ पे लोकेशन दिखाती है, quantity दिखाती है और बैच दिखाता है और यहाँ पे valuation type दिखाता है। दोस्तों ये दिख रहा है अप्रैल मंथ, quantity पाँच और, अ, लोकेशन फिनिश गुड्स। तो इसी तरह से आप बेच को चेक कर सकते हैं। सपोज़ यहाँ पे अप्रैल नहीं मई ले रहा हूँ मैं और हमारा स्टॉक क्या है, अप्रैल की लोकेशन पे पड़ा हुआ है, तो ये यहाँ पे एरर शो होगा। सपोज़ मैं दस तारीख का यहाँ पे बैच ले रहा हूँ और प्रोडक्शन ब-, हुआ है बारह तारीख को, तो भी एरर देगा। कभी के, कभी कभी क्या होता है कि इसके सामने एक स्पेस कर देते हैं, जिसे आप स्पेस करके हल्का सा स्पेस दिखेगा, उसके बाद अप्रैल स्टार्ट होगा तो समझ जाना कि प्रोडक्शन ने जो स्टॉक डाला है। जैसे यहाँ पे ये है एम बी फिफ्टी टू, अब मैं एक स्पेस यहाँ पे टाइप करके दिखाता हूँ अप्रैल ट्वेंटी। अब क्या होगा, प्रोडक्शन वाले ने स्पेस दे के डाला होगा तो ये यहाँ से काउंट होगा स्पेस से। तो कभी-कभी एरर आता है तो आपको यहाँ पे स्पेस दे के और फिर इंटर करना है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं।
और बेच पिकिंग quantity चेक कर सकते हैं। और आप चाहें स्टॉक चेक करना है तो इन्वायरमेंट में जाके स्टॉक पे क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से डायरेक्ट आप स्टॉक देख सकते हैं। आपका जो भी आपका स्टॉक होगा यहाँ पे इजीली दिखा देगा। एग्जीक्यूट करेंगे तो एम एम बी डायरेक्ट यहाँ से ओपन होता है। तो दोस्तों इस तरह हमने SAP में आके देखा कि, कि हमने बेच हमें कहाँ मिलता है, बेच यहाँ पे दिखता है और एरर आप कैसे चेक कर सकते हैं और बैच स्प्लिट में भी जाके आप चेक कर सकते हैं जो आपने बैच मैनुअली फीड किया है। तो, तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने क्या देखा, एरर कैसे आता है और एरर को कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कैसे ढूंढ सकते हैं और उसके बाद उसे कैसे सोल्व कर सकते हैं इन चार चीज़ों की हेल्प से। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आपको कमेंट्स में जवाब देना है और उसी से रिलेटेड अब मैं आपको हमेशा एक क्वेश्चन पूछूंगा जिससे उसकी हेल्प से आपको भी SAP का इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा और आपको भी जो भी डाउट है आप वो कमेंट, कमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आज का हमारा क्वेश्चन है, if we have to copy and paste in SAP so what T code will use. दोस्तों यदि आप SAP में कॉपी और पेस्ट कर रहे हैं तो आप क्या टी कोड यूज़ करेंगे SAP में, क्या शॉर्टकट की यूज़ करेंगे, ये आप, आपको मुझे कमेंट्स में लिखकर बताना है। जो भी आप टी कोड कमेंट्स में बताएंगे, जो भी शॉर्टकट की की आप बताएंगे, वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि आपने मुझे सही बताई है या नहीं। ये आपको कमेंट्स में लिखकर मुझे आंसर देना है। ठीक है दोस्तों, इसका आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thank you दोस्तों। यदि आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। आज के लिए इतना ही। Thank you दोस्तों।